तो आज हम बनाएँगे पालक रोल और यहाँ पे ली हूँ धनिया, लहसुन, साबुत जीरा, कुछ अपने स्वाद के हिसाब से हरी मिर्ची और लहस यहाँ पे डाल सकते हैं। अदरक का कुछ टुकड़ा मैं पेस्ट करके रखी हुई हूँ, वो डालूँगी। और ले लेना अच्छी तरह से धुल के हमें पालक। लेडीज़ की बहुत गंदी आदत होती है ना, जो भी सीज़न का दिन आता है वैसे सीज़न के दिनों की चीज़ें बनानी चाहिए, पर एक ही चीज़ जब हम बार बार लाते हैं घर में और बनाते जाते हैं तो बच्चों के यही शिकायत होती है कि फिर से वही, फिर से वही। तो इस बार फिर से वही नहीं रहेगा, पालक तो वही रहेगा, पर सब्ज़ी देख के ही नहीं पता चलेगा कि फिर से वही है, और नहीं बच्चे बोल पाएँगे कि क्या फिर से वही, फिर से पालक नहीं, पा, फिर से पालक नहीं, इस बार पालक रोल बनेगा। और इस तरह से हमें मिक्सर के जार में डाल के पेस्ट तैयार कर लेना है। बहुत मतलब वैसे बगैर पानी के करेंगे तो नहीं पेस्ट इतना पतला तैयार होगा, तो थोड़ा सा उसमें पानी डालना है एक कलछी के हिसाब से। और इस तरह से बर्तन में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ लहसुन और अदरक का पेस्ट। और उसके बाद स्वाद हिसाब से डालेंगे इसमें नमक। पालक के हिसाब से बहुत ज़्यादा वो नहीं करना क्योंकि सब्ज़ी में भी पड़ेगा, थोड़ा लाइट ही नमक रखना है यहाँ पे। उसके बाद इसी पेस्ट में हमें डालना है बेसन। बेसन का घोल तैयार करना है इसमें डाल के दो तीन चम्मच में अच्छा सा हमारा घोल ये तैयार हो जाएगा। जिस तरह से हम बटर को रखना है, जैसे डोसे वगैरह में रखते हैं, उस हिसाब से उससे थोड़ा सा गाढ़ा रहेगा और हमें अच्छी तरह से घोट लेना है यहाँ पे, जैसे इसमें गांठें लम्स न रहे। बर्तन मेरा थोड़ा सा छोटा पड़ रहा है, मुझे देख के लगा पेस्ट मिक्सर के जार में कि कम है, पर पलटने पे ज़्यादा लगा, बर्तन छोटा है तो मैं धीरे धीरे हाथ चलाते हुए सारे लम्स को तोड़ लूँगी। ये देखिए अभी अच्छी तरह से टूटा नहीं है, इसमें गांठें पड़ गई हैं, तो गांठे में बिल्कुल नहीं रहने देना है, अच्छी तरह से चला चला के इसको तोड़ना है। और उसके बाद जब पेस्ट अच्छी तरह से तैयार हो जाए तो हमें ले लेना है फ्राई पैन या तवा, लोहे का तवा नॉर्मली लेते हैं तो उसमें भी हमारा अच्छा से बन जाता है। और पलट सकते हैं इस रोल को, तो लोहे का तवा हो घर में तो उस पर भी बना लें या फ्राई पैन में यहाँ पे इसी में पलट के बना लूँगी। उसके बाद इसमें लगा रहे थोड़ा सा ऑयल लगाना है, सरसों तेल कोशिश करें सरसों तेल में ही बनाएं, अच्छा स्वाद आता है। यहाँ पे मैं मैं बटर को फैला ले रही हूँ। ये देखिए कुछ आड़ा बेड़ा टेढ़ा सा हो रहा है, पर थोड़ा सा हिला हिला के सेट कर देना है कि अपनी जगह पे हो जाए, और टेढ़ा भी रहेगा तो कोई बात नहीं, रोल करते टाइम इक्वल हो जाएगा। ये देखिए अच्छे से सेट हो चुका है बटर, ठीक है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और ना ही पतला है, सही है। अभी इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये देखिए परफेक्ट हो चुका है। हल्का हल्का सा ऑयल किनारे से हमें डालना है, पर उतना अच्छा से हुआ नहीं जैसे कि हम रोल कर सके। देख के कलर हल्का सा चेंज हुआ है, पर मुझे भी रहा नहीं जाता ना, इस तरह से थोड़े से एक्सपेरिमेंट करने की आदत है। ब्रश घुमा के देख रही हूँ कि पका है कि नहीं, ये दिख पा रहे हैं पका नहीं है, पका होता तो अच्छी तरह जम जाता, पर ये साइड साइड से ब्रश घुमाने पे इकट्ठा हो जा रहा है तो अभी नहीं पका है। घूम तो जा रहा है, चिपका नहीं है फ्राई पैन में, पर अभी अच्छे से हुआ नहीं है। थोड़ा सा टाइम इसको और देना है और अच्छी तरह से पक जाए। किनारे से देख के पता चलेगा जब ब्राउन ब्राउन होगा। ये देखिए हो रहा है, पर रोल करने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है।
इसको फटाफट से हमें रोल कर लेना है, क्योंकि मैं यहाँ पे कोई टूल्स वगैरह नहीं ली हूँ। चाकू मेरे पास था, उसी से पलटना फटाफट से शुरू कर दी हूँ। तो चाकू की मदद से इस तरह से पलट दी हूँ और ये पलट के तैयार है। ये देखिए रोल हमारे इसी तरह से अपने सारे रोल को, ये तो मतलब रोल होना ही नहीं चाह रहा है, लग रहा नहीं होगा, पर हो गया है, कोशिश कर ली हूँ। और इसको अच्छी तरह से रोल को तैयार कर लेना। जितने भी बटर है सबका रोल इसी तरह से हमें तैयार कर लेना है। बाहर से आवाज़ आ रही है, मेरी ज़रूरत पड़ गई है, काम छूटा हुआ है। फटाफट रोल को तैयार करके मैं वहाँ जा रही हूँ। यहाँ पे ली हूँ सरसों का तेल, जीरा, तेज़पत्ता और साबुत लाल मिर्ची। इसमें जो तड़के में जो भी हो घर में मसाले अवेलेबल वो डाल सकते हैं। ख़ास ज़रूरी यहाँ पे है, मैं ली हूँ अदरक, प्याज, लहसुन का पेस्ट डालूँगी इसमें। उसके बाद इस मसाले में थोड़ी सी राई या सरसों का पाउडर होता है तो इसमें स्वाद बड़ा अच्छा आता है इस सब्ज़ी में। अगर घर में अवेलेबल हो तो वो भी डाल सकते हैं, नहीं है तो कोई बात नहीं। बेसिक सा मसाला जो घर में हम सब्ज़ी में यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा गर्म मसाला इसमें नहीं यूज़ करना है क्योंकि पकाने के बाद ये गाढ़ा होता है। यहाँ पे हमने डाल दिया है सरसों का पाउडर, उसके बाद गर्म मसाला, नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर हल्का सा। और इसको अच्छी तरह से हमें डीम फ्लेम पे पकने देना। सारा मसाला यहाँ पे तैयार हो गया है। ये देखिए कलर अच्छा सा आ रहा है और डीम फ्लेम पे धीमे धीमे हमें पकने देना है। मसाला थोड़ा सा हमारा पक चुका है। इसी स्टेज पे हम डालेंगे टमाटर बारीक कटा हुआ। यहाँ पे टमाटर का पेस्ट भी डाल सकते हैं, पर मैं बारीक कट करके डाल रही हूँ टमाटर। और इस मसाले हमारे भुन के तैयार हो गए हैं। पेस्ट बहुत अच्छा लग रहा है देख के, पक चुका है बिल्कुल, तेल छोड़ चुका है। यहाँ पे बच्चे थोड़ा सा डिस्टर्ब भी कर रहे हैं, जिससे ध्यान हमारा इधर उधर हो रहा है। कुछ पड़ोस में शोर शराबे भी हो रहे हैं, उधर भी ध्यान जा रहा है, पर सब्जी पे भी ध्यान है। तो जलने तो नहीं देना है, मेहनत आधा से ज़्यादा कर चुकी हूँ। और सब्ज़ी हमारी पक के तैयार हो गई है। इस स्टेज पे हमें जिस हिसाब से ग्रेवी को रखना है, गाढ़ा पतला, उस हिसाब से हम पानी डाल के इसको अच्छी तरह से पकने देंगे। मसाला बिल्कुल तेल को छोड़ चुका है, देखिए पक चुका है हमारा। और यहाँ पे हम पानी डाल लेंगे। पानी डाल के इसकी ग्रेवी थोड़ी पतली होती है तभी अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है तो नहीं अच्छा लगता है। तो अपने हिसाब से यहाँ पे डालना है हमें पानी और अच्छी तरह से इसमें उबाल आने देना है। जब ये उबल जाए अच्छी तरह से तो जितने भी हम अपने पालक रोल को कट करके रखे हैं इसमें डाल के उबाल ला देंगे और उसके बाद हमारी सब्ज़ी खाने लायक हो जाएगी। ये देखिए मैं ग्रेवी को थोड़ी पतली रख रही हूँ क्योंकि पकने के बाद पतली ही अच्छी लगती है। देखिए हमारा सारा रोल कट के इस तरह से कट करके तैयार कर ली हूँ, जितने भी रोल बने थे। और वैसे भी पकौड़े की तरह ये चटनी के साथ अगर खाते हैं तो बहुत टेस्टी लगता है।
तो उस तरह से भी खा सकते हैं। बच्चों के सामने जाएगा तो वो बोल ही नहीं पाएँगे कि फिर से वही पालक। तो यहाँ पे हम रोल को कट करके रखे हैं और तरी हमारी पक चुकी है बिल्कुल, उसमें डाल के एक उबाल लाएँगे। उसके बाद खाने के लिए हमारी सब्ज़ी तैयार है। कुछ इस तरह से मैं बचा के रख लूँगी, इसको बेटे को देने वाली हूँ चटनी के साथ। देखिए वो पसंद करता है, पर बड़े इसको बहुत पसंद करते हैं, पकौड़े की तरह अच्छा लगता है चटनी के साथ। बच्चे उतना नहीं, बच्चों को तो बस पालक का नाम सुन लें और बोलने लगेंगे कि हाँ पालक है, तो नाक मुँह बन जाता है। देखिए हमारी ग्रेवी बिल्कुल पक चुकी है, तेल छोड़ चुका है, पकौड़े की तरह हो गया है, सब्ज़ी बन के बिल्कुल तैयार है खाने लायक। तो ऐसा नहीं है, पहले इस रोल को बनाइए और पालक को थोड़ा सा अलग चेंज करके सब्ज़ी इस तरह से हम बना के खा सकते हैं। देखिए कितना टेस्टी देख के ही लग रहा है और खाएँगे तो और भी अच्छा स्वाद आएगा इसमें। तो पालक रोल बना के हम खा सकते हैं। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देख के।